Hello friends, I Shalini welcome you all to Learnerz Academy. आज की वीडियो में हम देखेंगे किसी भी लिस्ट को हम कैसे सॉर्ट कर सकते हैं MS Word में। अब यहाँ पे मैंने एक लिस्ट ली है, ये स्टेशनरी आइटम्स की लिस्ट है। आपके पास अगर कोई और लिस्ट है, जैसे कोई स्टूडेंट्स की लिस्ट है या फिर कोई ग्रोसरी आइटम्स हैं, कोई भी एक लिस्ट जिसको आप एक ऑर्डर में अरेंज करना चाहते हैं, either from A to Z या फिर Z to A, किसी भी ऑर्डर में आप उस लिस्ट को अरेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए हम सॉर्टिंग ऑप्शन का यूज़ करेंगे। तो आइए देखिए हम सॉर्टिंग ऑप्शन कैसे अप्लाई करेंगे। जिस लिस्ट को भी आपने सॉर्ट करना है, सबसे पहले आप उस लिस्ट को सिलेक्ट करेंगे, होम टैब में जाएंगे, पैराग्राफ ग्रुप में यहाँ पे एक सिंबल आपको मिलेगा ए टू जेड। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास देखिए ये सॉर्ट टेक्स्ट का एक डायलॉग बॉक्स अपीयर हो गया है। सबसे पहले उसमें पूछा सॉर्ट बाय, तो सॉर्ट बाय में आपके पास ये ऑप्शंस है पैराग्राफ, हेडिंग एंड फील्ड। ये जो मेरा लिस्ट है ये किसके अंडर आती है, मेरा पैराग्राफ के अंडर आती है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले पैराग्राफ सिलेक्ट करूँगी। देन इज़ टाइप, कि आपने किस टाइप से उसको सॉर्ट करना है, with the help of text या फिर कोई नंबर्स गिवन है या फिर कोई डेट गिवन है, उसके अकॉर्डिंग आपने उसको सॉर्ट करना है। यहाँ पे मेरे पास टेक्स्ट गिवन है तो मैं टाइप क्या सिलेक्ट करूँगी, टेक्स्ट। तो किस ऑर्डर में आपने उसको सॉर्ट करना है, असेंडिंग टू डिसेंडिंग जाना है या फिर डिसेंडिंग से असेंडिंग की तरफ मूव करना है। यहाँ पे मैंने असेंडिंग पे क्लिक किया तो मतलब मेरी जो लिस्ट है वो किस ऑर्डर में सॉर्ट होगी, फ्रॉम ए टू जेड। मैंने जैसे ही यहाँ पे ओके प्रेस किया तो आप देख सकते हैं मेरी लिस्ट जो है वो असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट हो गई है। बी ऑप्शन वाली जो आइटम है वो सबसे पहले प्लेस हो गई और लास्ट में मेरे पास जो अवेलेबल आइटम है इट स्टार्ट्स विद एस। तो इस तरह आप वर्ड में किसी भी लिस्ट को सॉर्ट कर सकते हैं। Thanks for watching my video. Keep supporting us.